नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मोहित चाणक और आप देख रहे हैं माई फंडामेंटल डॉट इन। तो दोस्तों आपका हमारे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है और आज मैं बात करने वाला हूं Dilipbuildcon लिमिटेड और Ashoka buildcon लिमिटेड के बारे में। तो दोस्तों आपने इस सेक्टर के राजा यानी कि लार्सन एंड टुब्रो को अच्छी खासी रैली दिखाते हुए देखा है, इसलिए अभी काफ़ी सारे लोग पूछ रहे हैं कि क्या ये दोनों स्टॉक्स यहाँ से चल सकते हैं या फिर हमारे लिए इन स्टॉक्स में अपना पैसा लगाना रिस्की होगा। इस वीडियो का आप पूरा देखिए। इस वीडियो में मैं इन दोनों की order book के ऊपर बात करूंगा, आपको बताऊंगा कि इन स्टॉक्स में आपका निवेश होना चाहिए या फिर नहीं। order book के ऊपर आपका ज़रूर ध्यान होना चाहिए जब आप किसी भी इंफ्रा स्टॉक में अपना निवेश डालते हैं। ये जानना बहुत ही ज़रूरी है कि आने वाले समय में कंपनी कैसा कर सकती है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं Dilipbuildcon के बारे में। आप देख सकते हैं लास्ट डे इसने लगभग लगभग 1.40% का गिरावट दिखाया है, लगभग 5.10 रुपए ये आपको डाउन दिखा है। ये स्टॉक अभी भी अपने एक साल के प्राइस के नीचे ट्रेड कर रहा है। एक साल पहले ये लगभग लगभग आपको 410 पे मिल रहा था और वहीं पे आज आप देख सकते हो ये आपको 460 के आसपास मिल रहा है। दोस्तों ये रैली के बाद काफी ज्यादा पिट चुका है। आप देख सकते हो 2016 से लेके 2018 तक इसने शानदार रैली दिखाई है और वहीं से ये स्टॉक अभी दोस्तों 70% के आसपास पिट चुका है। तो ये बात हो गई इसके चार्ट की। अभी बात करते हैं दोस्तों हम इनके order book की। order book के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी रहता है जब आप किसी इंफ्रा स्टॉक में अपना निवेश डालते हैं। मैं आपको सलाह दूंगा जब भी आप किसी इंफ्रा स्टॉक में अपना निवेश डालें तो एक बार उसकी order book के बारे में ज़रूर जानें, क्योंकि अगर आप order book को पता नहीं करवाते हैं तो ये आपकी सबसे बड़ी गलती है। जितनी हेल्दी order book होगी उतना ही अच्छा आपको परफॉर्मेंस दिखेगा। तो order book की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों ये लगभग लगभग 26,115 करोड़ पे दोस्तों स्टैंड करती है और ये जो डाटा है ये क्वार्टर वन फाइनेंशियल ईयर 21 का है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। और अगर मैं फाइनेंशियल ईयर 20 की बात करूं तो दोस्तों ये लगभग 19,081.6 करोड़ का था और आप देख सकते हैं लगभग 36.86% का जंप आपको दिखाई दे रहा है, जो काफ़ी शानदार है। और ये इनके रीसेंट ऑर्डर्स हैं जो कंपनी को मिले हैं। तो यहाँ पे आप पूरा पढ़ सकते हैं, आप वेबसाइट विजिट कर सकते हैं माई फंडामेंटल डॉट इन। और अगर आपको डिविडेंड अलर्ट या फिर डिविडेंड अपडेट चाहिए तो यहाँ पे आप हमारी वेबसाइट पे जाके डिविडेंड सेक्शन पे क्लिक कर सकते हैं। तो ये तो बात हो गई इसके order book की और यहाँ पे इनके रीसेंट प्रोजेक्ट्स आ गए। उसके बाद अभी मैं बात करूंगा कि इनकी order book की ग्रोथ कैसी है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 14 में इनकी order book ऐसी थी, उसके बाद ये 15 में ऐसी हुई, 16 में आप देख सकते हैं, 17 में भी अच्छी ग्रोथ है और 18 में आप इनकी ग्रोथ देख सकते हैं शानदार है। और 18 के बाद ही दोस्तों आपको यहाँ पे गिरावट दिखाई दी है और इसने करेक्शन भी आपको इसी के दौरान दिखाई है।
आप देख सकते हैं हमेशा कोई भी चीज़ होती है वो दोस्तों फंडामेंटली ज़रूर परफॉर्म करती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें आपको गिरावट आती हुई दिखी और इनके order book भी आपको गिरती हुई दिखी है। बट अभी आप देख सकते हैं क्या शानदार अप मूव इन्होंने और यहाँ पे पकड़ा है। तो ये तो बात हो गई इनके दोस्तों order book की। अभी बात करते हैं कि इनके फंडामेंटल्स कैसे हैं। शानदार कंपनी है, डेफिनेटली आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। आपको थोड़ा बहुत ये दिख सकता है कि कंपनी ने अपने जो शेयर्स हैं वो प्लेज रखे हुए हैं या फिर इन पे डेट है। तो मैं आपको बता दूं जो इंफ्रा स्टॉक्स होते हैं या इंफ्रा कंपनियां होती हैं उन पे डेट हमेशा ज़्यादा ही दिखेगा। आप चाहे लार्सन एंड टुब्रो देख लें या फिर मैं आपको अभी Ashoka buildcon के बारे में बताऊंगा, वो भी आप देखेंगे तो आपको दोस्तों ज़्यादा डेट दिखेगा ही दिखेगा। इसलिए जब किसी एक कंपनी में अगर आपको डेट ज़्यादा दिखता है तो आप डेफिनेटली उसको ले सकते हैं संज्ञान में कि ये कंपनी अच्छी है या फिर नहीं। बट जब पूरे सेक्टर में इस तरह की चीज़ें हैं तो उसको आप थोड़ा बहुत लाइटली ले सकते हैं। हालांकि लाइटली नहीं लेना चाहिए बट उसको थोड़ा लाइटली ले सकते हैं क्योंकि ये पूरे सेक्टर की प्रॉब्लम है। उसके बाद अभी हम बात करते हैं दोस्तों इनके टेक्निकल पॉइंट की। तो टेक्निकली इसने जो दोस्तों लगभग 360 का जो है वो दोस्तों इन्होंने इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस जो है वो दोस्तों ब्रेक किया है और लगभग लगभग आपको 400 के टारगेट्स भी इसमें शॉर्ट टर्म में दिख सकते हैं। और अगर मैं आपको बोलूं कि स्टॉप लॉस क्या लें आप, तो 340 का स्टॉप लॉस लें। और अगर आप इन्वेस्टमेंट के तौर पे इस स्टॉक को ले रहे हैं तो जल्द ही आपको दोस्तों 450 के टारगेट्स भी इस स्टॉक में आते हुए ज़रूर दिखेंगे, मज़े से दिखेंगे। और अगर मैं टाइम होराइजन की बात करूं तो दोस्तों आपको 3 महीने से 9 महीने लेके चलना चाहिए कि आपको 450 के टारगेट्स दिख जाएंगे। तो दोस्तों अभी बात करते हैं Ashoka buildcon की। तो Ashoka buildcon को मैं बहुत ही ज़्यादा पसंद करता हूं, इवन पर्सनली मैं इसको बहुत ज़्यादा ट्रैक करता हूं। कंपनी ने कोई भी प्लेज शेयर नहीं रखा हुआ, डेफिनेटली डेट कंपनी के लिए एक बड़ी चिंता है। तो दोस्तों आप यहाँ पे रैली देख सकते हैं जो इसने 2 नवंबर के बाद आपको दिखाई है। लगभग लगभग इस स्टॉक ने 23% के आसपास रिटर्न्स कमा के दिए हैं और स्टॉक के पास अभी भी इतना पोटेंशियल है कि यहाँ से आपको कम से कम 30 या फिर 100% तक के भी रिटर्न्स ये आपको सीएमपी से कमा के दे सकता है। तो दोस्तों चलिए बात करते हैं पहले इसके order book की। तो order book के लिए फिर से मैं अपनी वेबसाइट पे आना चाहूँगा, यहाँ पे आप order book के बारे में पढ़ सकते हैं। order book की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों 10,000 करोड़ के आसपास की इनकी order book है, जो डेफिनेटली बहुत ही शानदार है। कंपनी आपको पता है छोटी कंपनी है और बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस जो दोस्तों आपको दिखा रही है। जो क्वार्टरली नतीजे उन्होंने दिखाए हैं वो बहुत ही अच्छे हैं और काबिल तारीफ हैं। इवन जो आपने पिछले क्वार्टरली नतीजे देखे कोविड नाइन्टीन जब पूरी तरह कोविड नाइन्टीन का प्रकोप था, I mean अभी ज़्यादा है, बट तब गवर्नमेंट ने बैन की हुई थी चीज़ें, तब भी इन्होंने अच्छे खासे रिजल्ट्स जो है वो दोस्तों दिखाए थे। दस हज़ार करोड़ के आसपास इनकी order book है और ग्रोथ की अगर मैं बात करूं तो 19.13% की ग्रोथ दिखाई दे रही है।
थर्टी फर्स्ट मार्च 2019 की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों 8,394 करोड़ की order book इनकी थी, तो अच्छी खासी ग्रोथ दिखाई दे रही है इनकी। और उसके बाद अगर मैं बात करूं दोस्तों कि ये स्टॉक आगे कैसा परफॉर्मेंस दिखा सकता है, तो कंपनी नो डाउट बहुत ही बढ़िया कंपनी है, बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस जो है वो दोस्तों दिखाती है। इसके लिए मैंने एनुअल रिपोर्ट से इनके थोड़ा सा डाटा लिया है, यहाँ पे आप इनका order book से डाटा देख सकते हैं जो मैंने लिया है, I mean to say annual report से, और इनका ग्रोथ आप देख सकते हैं। यहाँ पे आप इनका रेवेन्यू देख सकते हैं, क्या शानदार तरीके से बढ़ता हुआ दिख रहा है, आपको अप ट्रेंड ही दिखाई दे रहा है। पीएटी आप देख सकते हैं, इप्टा आप देख सकते हैं, order book भी आप देख सकते हैं। आपको मार्च 18 में थोड़ी सी गिरावट दिखाई दी होगी, बट वो सब में मैंने आपको Dilipbuildcon का भी दिखाया, उसमें भी आपको गिरावट जरूर दिखाई दी होगी। दोनों स्टॉक्स में एक जैसी गिरावट आपको दिखाई दी है। इसमें आपको चिंता करने की ज़्यादा ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, आपको यहाँ पे अप ट्रेंड दिखाई दे रहा है। अगर यहाँ पे मैं एक और कैंडल लगा दूं तो आपको अप ट्रेंड ही दिखेगा, यानी कि ओवरऑल कंपनियां जो है वो दोनों बहुत ही बढ़िया परफॉर्मेंस दिखा रही हैं। अभी बात करते हैं मार्केट कैप की, तो इसकी मार्केट कैप है लगभग लगभग 2000 करोड़। अगर आप एग्जैक्टली बोलें तो दोस्तों 1936.99 करोड़ इनका order book है। तो दोस्तों प्रॉफिट ग्रोथ आप ये देख सकते हैं लास्ट तीन साल में इतना है, और टीटीएम में भी आप देख सकते हैं ट्रेलिंग 12 मंथ्स में क्या शानदार मूव दिखा है। उसके बाद रेवेन्यू की अगर मैं बात करूं तो ये भी शानदार है। कंपनी जो है वो दोस्तों आप देख सकते हैं लगभग लगभग कितना डेट इन्होंने रिड्यूस किया है, 354.56 करोड़। अभी भी डेट चिंता का कारण ज़रूर बना हुआ है, कम किया है, इसका मतलब ये नहीं है कि डेट चिंता का कारण नहीं है, बट मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है कि इस तरह की कंपनी में अगर डेट आपको दिखता भी है तो आपको उसको थोड़ा सा लाइटली लेना चाहिए, माइनर सा लाइटली, ज़्यादा नहीं है। ज़्यादा लोगे तो आपको डेफिनेटली जो है वो इसके लिए पछताना पड़ सकता है। पी रेशियो की अगर मैं बात करूं तो 4.57 है, मतलब बहुत ज़्यादा लो है, आप अंडर वैल्यूड बोल सकते हो, प्योर अंडर वैल्यूड बोल सकते हो। और उसका कारण भी मैं आपको बताऊंगा कि आज से लगभग लगभग दोस्तों एक साल पहले एक साल पहले जो ब्रोकरेज हाउसेस थे या फिर यूट्यूब चैनल्स थे या फिर कोई किसी भी प्रकार के जो भी Ashoka buildcon को क्लोजली ट्रैक करते हैं, वो लगभग लगभग दोस्तों डेढ़ सौ, उनमें से मैं भी एक हूँ, मैं भी लगभग डेढ़ सौ, दो सौ या ढाई सौ के टारगेट्स दे रहा था। वो कोविड नाइन्टीन की वजह से हो गया, वरना स्टॉक ने रैली दिखाना शुरू भी कर दिया था, 120 के पार ये निकल चुका था। और जैसे ही कोविड नाइन्टीन का पूरा चक्कर आया तो ये स्टॉक गिर के पूरी तरह बिगड़ गया। अभी भी काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल है और मैं आपको बोलूँगा कि स्टॉक आपको 150 के लेवल्स तो दिखाएगा ही दिखाएगा, मतलब कि यहाँ से आपका पैसा डबल करने का पोटेंशियल ये स्टॉक रखता है।
तभी मैंने बोल दिया था कि 20-30% से लेके 100% तक के रिटर्न्स ये आपको कमा के दे सकता है। और इससे में मैंने प्योर लॉजिक्स लिए हैं, मैंने आपको अभी तक इसका बैलेंस शीट नहीं दिखाया, अभी मैंने आपको पूरा डिटेल में नहीं बताया। ये मेरा मेन फोकस जो था वो दोस्तों इनके order book के ऊपर था। और इंफ्रा स्टॉक में मुझे सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट चीज़ लगती है वो है दोस्तों order book. Order book यानी कि फ्यूचर, ये मेरा मानना है। काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो एक स्टॉक में देखने के लिए होती हैं, उसमें आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखनी पड़ती हैं। बट मैंने जो भी चीज़ें Dilipbuildcon और Ashoka buildcon में देखी हैं वो मेरे को पॉजिटिव ही नज़र आई हैं। अगर मैं कुछ चीज़ें छोड़ दूं, जब आप कोई स्टॉक लेते हो तो दोस्तों एच यू एल या I T C की तरह आपको 100% कोई भी चीज़ अच्छी नहीं दिखेगी। हालांकि I T C में भी लोग कमियाँ निकाल ही लेते हैं, बट मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूंगा कि आपको इन स्टॉक्स में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है और सी एम पी से आपको अच्छे खासे रिटर्न्स मिल सकते हैं। ये स्टॉक बहत्तर रुपये के आसपास चल रहा है, तो Dilip build I mean to say Ashoka buildcon जो रिटेल इन्वेस्टर्स का है वो फेवरेट होगा, क्योंकि बहत्तर रुपये के स्टॉक मिल रहा है, वो कभी भी 500 या हज़ार अशोक लार्सन एंड टुब्रो तो लेंगे नहीं, क्योंकि उन्हें लगता है कम स्टॉक्स मिलेंगे। तो ये आप अगर आप ज़्यादा स्टॉक्स लेना चाहते हैं तो Ashoka buildcon ले सकते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।